Hello friends, मैं Manju Shrivastava अपने चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आप ये बहुत सुंदर से पर्पल ब्लू कलर का फ्लावर जो देख रहे हैं, ये भी एक winter flower है, जिसे corn flower या इसे Blue Boy बोलते हैं। और ये मुश्किल से देखने को मिलता है, लेकिन है ये winter flower. एज सच तो ये वीड है, लेकिन क्योंकि इसका फूल बड़ा सुंदर होता है तो हम लोग इसे अपने घर में भी सुंदरता बढ़ाने के लिए लगा लेते हैं। और इसको कैसे लगाया जाता है, इसकी क्या देखभाल है, उसी बारे में आज बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये विंटर्स में ही उगने वाला है प्लांट। इसको corn flower बोलते हैं या इसे Blue Boy भी बोलते हैं। इसके सारे ब्लू ब्लू कलर के में ही आते हैं इसके शेड्स में फूल। तो आप देख रहे हैं, और ये जो है ये सीड से ग्रो होता है, कटिंग से नहीं लगता है। सीड से ग्रो होता है तो सीड्स आपको मिल जाएंगे कहीं भी अच्छे बीज भंडार पे। तो सीड्स आपको वही सब अगस्त में लगाने होंगे, इसके अगस्त सितंबर में सीड्स लगाएंगे तो अब तक ये तैयार हो जाता है लगाने के लिए, जहां आप इसको उसकी उचित जगह पे लगा सकते हैं। लगाने के लिए इसको वेल ड्रेन सॉइल में लगाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है। आप ज़मीन में भी लगा सकते हैं और गमले में भी लगा सकते हैं। ये जो इसका आप देख रहे हैं, ये जो सूख जाता है इसी से इसमें सीड बनते हैं। तो इसको ज़मीन में लगाते हैं तो ये ज़्यादा ऊंचा और ज़्यादा घना हो जाता है। गमले में ये एक तब भी एक मीटर की हाइट तक चला जाता है और बारीक बारीक इसकी पत्तियाँ होती हैं और वेल ड्रेन सॉइल इसके चाहिए होती है। गमला आप आठ इंच का दस इंच का ले सकते हैं, जैसा कि आमतौर पे हम लोग सीजनल plants लगाने के लिए लेते हैं। और मिट्टी इसकी वेल ड्रेन होना चाहिए, जिसमें one part sand, one part compost और वन पार्ट garden सॉइल चाहिए। एज सच इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र वगैरह की ज़रूरत होती नहीं है। और इस प्लांट की, क्योंकि विंटर plants की लाइफ भी काफ़ी कम होती है, तो इनको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती नहीं है। और ये वैसे भी वीड है तो इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र चाहिए नहीं। जो आपने गमले में बनाया है that is sufficient. उसके बाद आप एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद जब इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट होती है, तब आप इसमें हल्की सी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट वगैरह आप इसमें डाल सकते हैं। तो और बाकी इसको रखना कहाँ है, तो ये फुल सनलाइट में रखेगा, जहाँ भी आप रखते हैं इसको, ये लो लाइट में नहीं चलेगा। और पानी इसमें आप तभी डालिए जब इसकी की टॉप सॉइल सूखने लग गई हो। आप देख रहे हैं मिट्टी इसकी सूखी हुई है और अभी भी पानी डला नहीं। प्लांट के पत्ते भी काफ़ी सीधे हैं, फूल भी बिल्कुल सीधे सीधे खिले हैं। फूल इसमें ऐसे ही निकलते हैं। आज कुछ गैलार्डिया जैसा फूल होता है ना, उस तरह का इसका फूल होता है, गैलार्डिया टाइप का, कि जिसमें बीच में छोटा सा इसका बीज और पॉलन वाले पोर्शन होता है, आसपास इसके छोटे छोटे मिनी flowers होते हैं। जैसे हम गेंदे को कहते हैं ना कि गेंदा एक फूल नहीं फूलों का गुच्छा है, सेम इसमें भी है। ये भी आप देख रहे हैं अलग अलग इसकी पंखुड़ियाँ हैं, अलग अलग फूल हैं ये, ठीक है ना। और ये सूख जाते हैं तो जो इसका बीज का हिस्सा है वही इसको आप संभाल के रख लेंगे तो ये आपके सीड्स का काम आएगा, ठीक है। देखभाल इसमें ज़्यादा कुछ खास करनी नहीं होती है, एक बार लगा के छोड़ देंगे तो अच्छा चलता रहता है। और कीड़ों से बचाने के लिए और मेलीबग वगैरह के अटैक से लिए आपको इसको पंद्रह बीस दिन में एक बार इस पर नीम ऑयल और डिश वॉश मिला के पानी मिक्स करके स्प्रे करेंगे तो बहुत अच्छे चलते रहते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स इसका छोटा सा वीडियो, आई होप आपको पसंद आया होगा। और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में इसी तरह की नई जानकारी लेकर आपसे फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।